माबाप को रोशन करने वाले बच्चों को अखिल भारत भूंदू महासवा घगवाल जिला शामबा जमु कश्मीर के मिधाविच हात्रों को नाम से इनाम देकर सम्मानित किया ताकि आने वाले समय में और भी ज्यादा बच्चे ज्यादा अंक लेकर इनाम लें अखिल पंगोतरा की रिकोर्ड जिला कटवा के शेरपुर गाउं में लगी आग मौके पर स्थानिय लोगों ने आगर आग को बुझाया मौके पर पुलिस को इंफॉर्म किया पुलिस मौके पर नहीं पहुंची जैसे ही इस्थानिय लोग कमरे के अंदर पहुंचे कपड़े पैसे जल कर राक हो गए थे इनके घर में लड़की की शादी को दो महीने रह गए थे घर के अंदर सोना, पैसा, सब जलकर राप हो गया था दोगों का कहना है कि जब वोट लेने आते हैं तो बड़ी जल्दी पहुंचते हैं अब तक हमारा MLA नहीं पहुंचा जिसके घर को आग लगी है वो बिचारा एक कारपेंटर का काम करता है इसके दो बच्चे हैं, इसको प्रशाशन की तरफ से कुछ ना कुछ मिलना चाहिए अखिल पंगोतरा की फास रिपोर्ट प्रेस कलब जम्मु ने नशे की रोख थाम हेतू अवेरनेस कारिकरम का आयोजन जगत हौल अफनूर रोड पर किया जिसके अध्यक्षता सेक्रेटरी प्रेस कलब जम्मु ने की अखिल पंगोतरा की रिपोर्ट गाउं की और कारिकरम के तहट आज सीएओ श्राइन बोर्ट सिमरन दीप सिंग वीडियो सवा नूर तथा विबिन विभावो के अधिकारियों ने गाउं पुराना तारूर का दौरा किया डीसी राज़ोरी ने नौशेरा का किया दौरा जिसमें नौशेरा के अलग-अलग पंचायतो में बैक टू विलेज का प्रोग्राम किया इस दोरान उन्होंने लोगों की समस्चाएं सुनी इस मौके पर उन्होंने हर पंचायत में एक स्पोर्ट्स क्राउंड बनाने का भी वादा किया डीडीसी रज़ौरी मौहमत एजास ने भीशन एक्सिडेंट की जानकारी मीडिया को दी और गटना पर दुख व्यक्त किया आकाश मलिक की रिपोर्ट पुच्चा पिंड में भी बड़ी दंगल का आयोजन हुआ जिसका लुफ ठानिय लोगों ने उठाया पिपक शर्मा की खास रिपोर्ट उपजिला बसोली का एक टूरिस प्लेस जिसे मिनी गोवा के नाम से भी जाना जाता है वे है पुर्थू और हम आपको बता दें कि वसोली के नवोदे विद्याले के तरफ से जाने वाली सड़क आपको सीधा पूर्तु में ले जाएगी यहां के डैम का किनारा बहुती सुन्दर है और मन को मोह लेने वाला है आज जब हम अपनी पूरी टीम जेके खबरनाओ के साथ यहां पर पहुंचें तो टूरिस्टों का तांता लगावा था उन्होंने खूब एंजॉय किया और हम आपको बता दे कि यहां पर आने वाले टूरिस्टों का जमावड़ा आजकल गर्मियों की छुट्टियों में अकसर देखने को मिल रहा है जब हमने यहां पर वोटिंग करने वाले लोगों से बात की तो उन्होंने बताया कि जीविका का उनका एक मात्र सादन यही है और हम आपको बता दें कि बसोली उपजिला का टूरिस्ट प्लेस अपनी अलग पहचान रखता है जेके खबर नाव ब्योरोचीफ दीपक चर्मा की खास रेपोर्ट